हेलो फ्रेंड्स, ट्रू ट्रॉक्स में आप सभी का स्वागत है, आज हम बात करने बाले हैं सुभा जल्दी उठने के फायदे के बारे में, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करके शुरू करते हैं। सुभा के तीन बजे से पाच बजे तक और इस भ्रह्ममुत में पुड़ा पक्रिती में एक ऐसा दविक शक्ती का प्रकट होता है, जो पुरे भ्रह्मान और मनुष्यों जाती के लिए अती आभश्यजनक माना गया है और अती फायदयमन भी। और हम लोग जितने भी धर्मग्रंट परते हैं और सब इक धर्मग्रंटों में एक बात हम लोग को कमन मिलता है वो है कि सुभा जल्दी उठने के बारे में। तो इसलिए सुभा जल्दी उठना अत्त जरूरी है और हम लोग का घर में भुजूर्ब भी ये कहते है कि सुभा जल्दी उठने के लिए और हम लोग ने ये भी सुना है कि जितने भी साक्सेस्पूल और महान लोग है और लोग सुभा का जल्दी उठना पसंद करते हैं जो हम अपने आपको एकांत रख सकते हैं, और हमारे गोल्स या ड्रीम्स पर हम काम कर सकते हैं, इसलिए सुभा जो लोग जल्दी उठते हैं, वो लोग अपने गोल्स, अपने ड्रीम्स पर पूरी अच्छे तरीके से काम करता हैं, और डेफिलेंटली उन लोगों को साक्सेस और सुबा के time जो लोग पढ़ाई करता है उनके लिए भी बहुत आच्छा मना गया, क्योंकि उस time पे हम लोग का जो सृति सोपती है, जो फोकस होता है, वो भहती आच्छा होता है. और उस time पे हम लोग जो परते हैं उसको याद राखने में हम लोगों को मदद मिलता है इसलिए सुबा का टाइम स्टूडेन के लिए भी फायदेजनक है और सुबा जल्दी उठने के बाद हम लोग एक्सेसेस के साथ साथ योगा भी कर सकते हैं जो हम लोगों का मस्तिश्कों को सांत राखने में करता है हम लोग का जो स्ट्रिती सकती होता है उसको आगे बराता है और आप लोगों ने देखा होगा कि जो लोग सुबा जल्दी उठते हैं वो लोग बाकी लोगों से बहुत तेज होते हैं उनका डिमाग भी बहुत तेज होता है और सुबा जल्दी उठने से हम लोग आपको मिनिमाम पंड़ा से 20 दिन लागातार जो कुछ भी हो हमको अरभाई सिर्फ सुभा जल्दी उठना है यह मान के ठान लो देखना पंड़ा 20 दिन बात आप अपने आपको अपना जिंदिग में कुछ ना कुछ बदला हुआ लगेगा आपका मोन हमेशा कुछी और एनर्जेटिक रहेगा किसी से भी बात करने के टाइम आपका जो रियक्शन निकलेगा जो इस्क्रीन का जो हम लोग का जो एक्स्प्रेशन हो क्योंकि आप लाइक करने से मुझे पेरना मिलती है दुसरा वीडियो बनाने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा और बेल आइकन को डबा देना